हर व्यक्ति के लिए फ्री है। आप यहाँ पर अपना प्लेटफॉर्म बनाएं और अपने प्रोडक्ट ऐसा व्यापार खड़ा करें जहां आप जीरो से एक करोड़ रुपए सेल्स पर कौन काम करेगा, परचेज पर कौन काम करेगा, मैन्युफैक्चर से कौन मीट करेगा। तो बिजनेस को अगर वन सी आर पर मंथ की सेल पर लेकर जाना है तो आपको, दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है Dr. Amit Maheshwari, मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी का। और आप लोग जानते हैं कि हमारी company stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग करती है, एक्सपोर्ट करती है और आज पूरे भारतवर्ष में हमारे फ्रेंचाइजी और डीलरशिप शोरूम है। आज जिस सीरीज पर हम बात करने वाले हैं उसकी दो क्लासेस ऑलरेडी हो चुकी हैं। अगर अभी तक आपने वो दोनों क्लासेस नहीं देखी तो ज़रूर देखें, क्योंकि ये कोई एंटरटेनमेंट बेस्ड मोटिवेशनल वीडियो नहीं है। ये वीडियो है जहां पर हम बात कर रहे हैं zero to one C R per month business, how to build. ऐसा क्या करें कि आपका बिजनेस जीरो से एक करोड़ पर मंथ की सेल पर पहुंच जाए। अगर ये बात आप समझना चाहते हैं तो पहले दो वीडियो जरूर देखें, तभी आपको आगे वाला चैप्टर समझ में आने वाला है। तो हमने बात की थी पिछली क्लास में कि भाई एम आई पी क्या होगा, minimum investment plan क्या होगा। कहते हैं कि कोई भी बिजनेस करना है, उसका सेटअप करना है तो एक minimum investment plan होता है। अब डिपेंड करता है कि बिजनेस आप किस लेवल से शुरू करने वाले हैं। आज इसी टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं कि M I P minimum investment plan क्या होगा। अब देखिए, हर व्यक्ति के लिए minimum investment plan जो है वो बिल्कुल डिफरेंट है। हो सकता है आप एक फ्रीलांसर हो या आपने अभी भी शुरू किया हो तो आपके लिए minimum investment plan अलग है। एक व्यक्ति जो बिजनेस का सेटअप कर चुका है उसके लिए investment plan अलग है, और जो व्यक्ति भविष्य में करने वाला है और अच्छी इन्वेस्टमेंट के साथ करने वाला है या एग्जिस्टिंग है लेकिन नेक्स्ट लेवल जाना चाहता है, उसके लिए minimum investment plan डिफरेंट होगा। तो बात करते हैं, अगर आप फ्रीलांसर हैं या आपने अभी अभी शुरू किया है तो आप कैसे ऐसा व्यापार खड़ा करें जहां आप जीरो से एक करोड़ रुपए पर मंथ की सेल पर चले जाएं। उसके लिए सबसे पहली बात है कि आप सोल प्रोप्राइटरशिप के रूप में भी शुरू कर सकते हैं या O P C one person company के रूप में भी शुरू कर सकते हैं। कहते हैं ना कि यूं ही चले थे दिले मंजिलों की तलाश में, लोग मिलते गए और कारवां बनता गया। शुभारंभ तो आप अकेले भी कर सकते हैं, तो आप खुद स्टार्ट करने वाले हैं तो आप भी इस लेवल को अचीव कर सकते हैं। दूसरा, आपके पास होना चाहिए एक स्मार्टफोन, जिसके लिए आप एडिशनली कोई इन्वेस्टमेंट करने वाले नहीं हैं। जनरली आज हर व्यक्ति के पास एक स्मार्टफोन है, है तो समझ लीजिए आप आसानी से zero to one C R जा सकते हैं। आपको चाहिए एक इंटरनेट कनेक्शन। जब आप स्मार्टफोन का इस्तेमाल करें तो इंटरनेट भी आपके पास है। आपको प्रिंट कराने अपने विजिटिंग कार्ड, जहां पर आपके कंपनी का नाम, आपकी फर्म का नाम, आपकी डिटेल, आपके प्रोडक्ट्स, आपका कॉन्टैक्ट नंबर, आपका ईमेल आईडी, आपका एड्रेस, ये सारी जानकारी होनी चाहिए। क्योंकि जब भी आप किसी व्यक्ति से मिलते हैं तो अपने बिजनेस की इंफॉर्मेशन देते हैं, पर हर व्यक्ति को इन्फॉर्मेशन याद रहेगी ऐसा संभव नहीं है। लेकिन जब आप कार्ड शेयर कर लेते हैं, कार्ड एक्सचेंज कर लेते हैं, तो उस व्यक्ति की इंफॉर्मेशन आपके पास आती है और आपकी इंफॉर्मेशन उसके पास जाती है। कभी भी आप एक दूसरे को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। विजिटिंग कार्ड आपके तैयार हो गए, उसके बाद अब आपको करना है शुरुआत। और शुरुआत के लिए क्या करेंगे, आप अपने आप को तैयार करें क्लाइंट से मिलने के लिए या मैन्युफैक्चरर से मिलने के लिए। मैंने आपसे कहा था ना कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं, पहले मैन्युफैक्चरिंग सेटअप लगाते हैं, प्रोडक्ट बनाते हैं, उसके बाद मार्केटिंग करते हैं, फिर लीड जनरेट होती है, फिर उनसे बातचीत करते हैं, फिर प्रोडक्ट सेल करते हैं।
लेकिन जब बिना इन्वेस्टमेंट के काम करना हो ना, तो सबसे पहला तरीका क्या है, मैन्युफैक्चरर से मिलो, डीलर से मिलो, कमीशन एजेंट से मिलो, उनसे प्रोडक्ट की पूरी जानकारी इकट्ठी करो। कैटलॉग है, ब्रोशर है, प्राइस लिस्ट है, प्रोडक्ट की डिस्क्रिप्शन है, सब कुछ उसके बारे में सीखो और समझो। और उसके बाद उन्हीं के सहारे मार्केट में एडवर्टीजमेंट करना शुरू करो। और वो एडवर्टीजमेंट कुछ भी हो सकती है। मैं पूरे विश्वास के साथ कहता हूँ, आप लोगों के पास फेसबुक अकाउंट है, आपके पास जीमेल आईडी है तो यूट्यूब अकाउंट आप खोल सकते हैं, इंस्टाग्राम है, फेसबुक है, लिंक्डइन है, ट्विटर है, यूट्यूब है, ये सभी प्लेटफॉर्म हर व्यक्ति के लिए फ्री है। आप यहाँ पर अपना प्लेटफॉर्म बनाएं और अपने प्रोडक्ट, अपने सर्विसेज की इंफॉर्मेशन वहाँ डालना शुरू करें और तैयार हो जाएं। जो लीड आपके पास जनरेट होगी उन लीड से आप मिलने के लिए तैयार हैं। जो मैन्युफैक्चरर आपके पास या आपको कांटेक्ट करेंगे उनसे मिलने के लिए तैयार हैं। बेसिक चीज़ आपने पूरी तैयार कर ली, वन मैन कंपनी आपकी बनी हुई है, स्मार्टफोन आपके पास है, इंटरनेट आपके पास है, विजिटिंग कार्ड आपके रेडी हैं और अपने मैन्युफैक्चरर से कैटलॉग लेकर आपने अपना कैटलॉग डिज़ाइन कर लिया है। अब बात आती है minimum investment की। कुछ एक इन्वेस्टमेंट और लगती है क्या कि आप जब ये सारा काम करेंगे और सारी इन्फॉर्मेशन सोशल मीडिया पर पोस्ट करेंगे तो काफ़ी सारे मैन्युफैक्चरर और काफ़ी सारे बायर आपको कांटेक्ट करेंगे। अब आपको ज़रूरत होगी उनसे जाकर मिलने की, क्योंकि अभी आप एक फ्रीलांसर या जस्ट स्टार्टेड है, ऑफिस सेटअप आपने नहीं बनाया, तो आपको अपने क्लाइंट से आकर मिलना है, जिसमें लगेगा थोड़ा सा ट्रैवलिंग एक्सपेंस। अब ट्रैवलिंग एक्सपेंस क्या हो सकता है, आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं या अपने व्हीकल का। आपका स्कूटर है, आपके पास बाइक है, आपके पास कार है, जो भी आपका पर्सनल व्हीकल है उसका इस्तेमाल आप बिजनेस के लिए कर सकते हैं और आने वाले समय पर आप अपने स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग अपने व्हीकल को चेंज भी कर सकते हैं। ये तो बात रही केवल उन लोगों की जो जस्ट स्टार्टेड हैं या, या फ्रीलांसर हैं या रिसेंटली स्टार्ट कर रहे हैं। नेक्स्ट कौन से लोग हो सकते हैं जिन्होंने, जिनके पास एग्जिस्टिंग सेटअप है, मतलब ऑलरेडी उनके पास एक कंपनी बनी हुई है, फर्म बनी हुई है, चाहे वो वन मैन आर्मी क्यों ना हो, मतलब वन पर्सन कंपनी या सोल प्रोप्राइटरशिप या एकल स्वामित्व भी इसको हिंदी में बोलते हैं। आप ये हो सकते हैं, फर्म का सेटअप है, आपको चाहिए एक लैपटॉप या कंप्यूटर जिस पे आप आसानी से इंटरनेट के माध्यम से लीड जनरेट कर सकें, मैन्युफैक्चरर्स को सर्च कर सकें। उसके बाद अगर आपके पास ऑफिस है तो वेल एंड गुड, नहीं है तो को वर्किंग स्पेस का इस्तेमाल कर सकते हैं। आज बहुत सारे स्टार्टअप, बहुत सारे युवा जो एग्जिस्टिंग बिजनेस कर रहे हैं वो भी को वर्क स्पेस का इस्तेमाल कर रहे हैं। और को वर्क स्पेस क्या होता है कि बहुत सारे बिजनेस ओनर एक जगह पर बैठते हैं जहां पर वो सब बिजनेस की डील करते हैं और उसका रेंट उसको पे करते हैं जिससे वो जगह बनाए होते हैं। तो को वर्क स्पेस पर आप काम कर सकते हैं। विजिटिंग कार्ड आपके पास होने चाहिए, पहले जो आपको बताया बेसिक वो भी होना चाहिए। आपका मोबाइल फ़ोन है, इंटरनेट कनेक्शन है और ready to meet client and manufacturer. अगर आप मिलने के लिए तैयार हैं तो स्टेप वही है कि हम लीड जनरेट करेंगे। लीड जनरेट करने के बाद बायर से मीटिंग करेंगे या बायर को इन्वाइट करेंगे। अगर आपके पास अपना ऑफिस है, कोवर्क स्पेस है तो आप लोगों को इन्वाइट कर सकते हैं, अगर नहीं है तो आप जाके मिल सकते हैं।
है ना। लीड जनरेट करना बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट क्या है, अगर आप अच्छे बिजनेस ओनर हैं, ऑलरेडी आपके पास एक से तीन साल का एक्सपीरियंस है, आपके पास अपना खुद का सेटअप है, तो बेसिक रिक्वायरमेंट तो वही है, मोबाइल फ़ोन होना चाहिए, इंटरनेट होना चाहिए, विजिटिंग कार्ड होना चाहिए, आपने जो इतनी नॉलेज ग्रैब किया उसका कैटलॉग या ब्रोशर होना चाहिए, डिजिटल प्रेजेंस आपके पास होनी चाहिए, एक फर्म रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, जीएसटी नंबर आपका होना चाहिए, बैंक अकाउंट आपका होना चाहिए, ऑफिस सेटअप होना चाहिए। यहाँ भी कई बार जो लोग तीन से पाँच साल का एक्सपीरियंस कर चुके हैं वो भी को वर्क स्पेस का ही इस्तेमाल करते हैं। अब रिक्वायर्ड क्या है, अगर आपका लेवल उस लेवल को पार कर चुका है जहां पर आपका बिजनेस अच्छे से सेट हो चुका है, आप ऑलरेडी पाँच सात लाख रुपए की सेल कर रहे हैं एनुअल, आपको केवल वन सी आर तक जाना है। अब आपको चाहिए एक प्रॉपर टीम, जिस टीम के माध्यम से आप बेहतर तरीके से सिस्टमेटिक काम कर सकते हैं। अब डिपेंड करता है बिजनेस टू बिजनेस, हर बिजनेस में सेम टीम की रिक्वायरमेंट नहीं होती, पर हर सेम टीम हर एक बिजनेस में काम नहीं कर सकती, इसीलिए ज़रूरत के हिसाब से आपको टीम चाहिए होगी। जैसे आपको चाहिए टेलीकॉलर, जो लीड आप जनरेट कर रहे हैं अगर उसी को फॉलो करेंगे तो मैन्युफैक्चरर का फॉलोअप होगा, क्लाइंट्स का फॉलोअप होगा, डिस्पैच का फॉलोअप होगा, क्वेश्चन क्वेरीज होंगी, बजटिंग पर बात होगी। तो आपको ज़रूरत क्या है, एक या दो टेलीकॉलर आपके पास होनी चाहिए, लीड का प्रॉपर फॉलोअप करें, क्योंकि अगर एक भी लीड छूटी तो समझ लीजिए बहुत बड़ी डील हाथ से निकलने के चांसेस हो जाते हैं। उसके बाद मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव्स आपके पास होने चाहिए। Most of the time small scale business में ओनर ही मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव होता है, लेकिन आप अगर एस्टेब्लिश बिजनेस ओनर हैं तो एक या दो मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव होने चाहिए। उसके बाद सेल्स पर्सन, क्योंकि देखो लीड जनरेट हो गई कैसे, सोशल मीडिया के थ्रू भी और मार्केटिंग के थ्रू भी। अब जो लीड जनरेट हुई है उसका फॉलोअप प्रॉपर टेलीकॉलर कर रहा है। अब जरूरत है उस सेल्स पर्सन की जो उस व्यक्ति से डील कर ले। जब क्लाइंट डील के लिए तैयार हो तो सेल्स पर्सन होगा वही डील करेगा। Small-scale business में ओनर ही कई बार सेल्स की डील को क्लोज करता है, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। आपको चाहिए एक ऐसी टीम जो आपके लिए लीड जनरेट करे। देखो बड़ा इंपॉर्टेंट है लीड जनरेट करना। फेसबुक है, लिंक्डइन है, इंस्टाग्राम है, ट्विटर है, यूट्यूब है, ये तो हो गए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म। अब सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अगर आप काम करेंगे तो आपकी लीड जो जनरेट हुई है उन पर कौन काम करेगा, सेल्स पर कौन काम करेगा, परचेज पर कौन काम करेगा, मैन्युफैक्चर से कौन मीट करेगा। तो आपके पास होनी चाहिए खुद की इन हाउस या फ्रीलांसर्स की टीम, जिसमें आपके पास हो गए social media expert, digital marketing expert, executive ऐसे होने चाहिए जो लीड जनरेट कर सकें। कई बार तो क्या होता है कि वन मैन शो ही मिल जाता है आपको, एक ही व्यक्ति ऐसा एक्सपर्ट मिलता है, वही आपका सोशल मीडिया संभालता है, वही आपका लीड जनरेशन संभालता है और वही आपका डिजिटल मार्केटिंग भी संभालता है, पेड कैंपेन भी संभालता है। तो स्टार्टिंग के केस में आप ऐसे लोगों को सिलेक्ट करें जो ज़्यादा काम आपके लिए कर सकते हों और उसके बाद लीड जनरेट करना शुरू करें। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात और है, अब अगर आप एक एस्टेब्लिश बिजनेस ओनर हैं और ऑलरेडी अच्छा टर्नओवर आप कर रहे हैं, आप केवल इसको वन सी आर पर मंथ तक ले जाना चाहते हैं तो आपके पास एक सिस्टमेटिक टीम होनी चाहिए, वेल ऑर्गेनाइज टीम होनी चाहिए। जैसे मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव्स की बात करूं तो वो डिजिटल मार्केटिंग में अगर बात करेंगे तो अलग हैं, और ऑफलाइन और ऑनलाइन मार्केटिंग में बात करेंगे तो डिफरेंट है। आपको कौन कौन ले सकते हैं आप मार्केटिंग के लिए? फ्रीलांसर्स को अपॉइंट कर सकते हैं, एजेंसी को अपॉइंट कर सकते हैं, या इन हाउस पूरी टीम बना सकते हैं जो आपके लिए ऑनलाइन मार्केटिंग करे। ठीक उस तरह से सेल्स जनरेट करने के लिए या लीड जनरेट करने के लिए आप ऑफलाइन मार्केटिंग भी मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव्स के जरिए कर सकते हैं। मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव या डिजिटल मार्केटिंग वाले बंदों ने आपके लिए बहुत सारी लीड जनरेट कर दी। अब जरूरत है उस लीड्स को सेल्स में कन्वर्ट करना, जिसके बीच में आता है फॉलोअप करने की स्ट्रेटेजी। आने वाली वीडियोस में वो भी आपको बताने वाला हूं। फिर बात क्या आती है कि मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव या डिजिटल मार्केटर ने जो लीड जनरेट की है उन लीड को हमें सेल्स में कन्वर्ट करना है। उसके लिए हमें चाहिए सेल्स टीम। सेल्स टीम में कौन हो गए? जो आपकी टेली सेल्स करते हैं वो भी सेल्स टीम में है, और सेल्स टीम में कौन होते हैं? सेल्स एग्जीक्यूटिव, जो ऑनलाइन या ऑफलाइन टेलीकम्युनिकेशन के जरिए या क्लाइंट से मिलके आपके लिए सेल्स की लीड को सेल्स में कन्वर्ट करते हैं। अगर आपका बिजनेस इस तरह का कोई प्रोडक्ट आपको डिजाइन करके कस्टमर को दिखाना होता है तो आपको चाहिए टीम ऑफ डिजाइनर। आजकल बहुत सारे ऐसे बिजनेसेस हैं जहां डिजाइनर की रिक्वायरमेंट होती है। अगर जैसे मान लीजिए आप रेडीमेड गारमेंट में हैं जहां पर आप कस्टमाइज टेलरिंग करते हैं, तो आपको कौन चाहिए? ड्रेस डिजाइनर चाहिए, है ना, या फैशन डिजाइनर चाहिए। हम लोग मॉडुलर किचन के बिजनेस में हैं तो हमें कौन चाहिए होते हैं? जो लोग मॉडुलर किचन का डिजाइन कर सकते हैं। इंटीरियर में भी इसी तरह से डिजाइन रिक्वायर्ड होते हैं। तो क्या होगा, एक थ्री डी डिजाइनर, एक टू डी डिजाइनर और एक ई पी टी। ई पी टी ज़्यादातर जो आपका सिविल का वर्क है या आपका इंटीरियर का वर्क है उसमें आते हैं, या जैसे मॉडुलर किचन का वर्क है तो उसमें E P T, electric plumbing drawings, पूरी फ्लोर का पूरा टू डी प्लान होता है। ये आपके लिए नहीं है, हर एक के लिए एप्लीकेबल नहीं होगा, आपको डिजाइनर जरूर चाहिए। फ्रेंड्स एक बात का ध्यान रखिएगा, अगर आपकी कंपनी में मल्टीपल प्रोडक्ट्स हैं, मतलब इतने सारे प्रोडक्ट हैं कि उसको संभालना बड़ा मुश्किल हो रहा है। मैंने कई कंपनीज में देखा है जहां पर डेढ़ सौ दो सौ तरह के प्रोडक्ट होते हैं, तो वहां उनको प्रोडक्ट मैनेजर जरूर चाहिए। पाँच से छः प्रोडक्ट मैनेजर आपको चाहिए होंगे अगर आप वन Cr का आंकड़ा पार करना चाहते हैं, ताकि एक मैनेजर तीन से चार प्रोडक्ट को आसानी से मैनेज कर सके। ये डिपेंड करता है person to person, company to company, product to product, services to services, client to client. जैसे हमारे यहाँ पर modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes, तो तीन अलग डिजाइनर चाहिए। उन्हीं के लिए तीन तरह के अलग ऐसे सेल्स एग्जीक्यूटिव है जो अलग अलग प्रोडक्ट को सेल कर सकें, है ना। तो आपको देखना है कि आपका प्रोडक्ट मैनेजर कितना रिक्वायरमेंट आपको रहेगा। उसके बाद ऑपरेशन हेड या को फाउंडर। अब ऑपरेशन हेड का मतलब क्या है फ्रेंड, अगर आप केवल सेल्स को फोकस कर रहे हैं तो आपके पास समय नहीं है परचेज डिपार्टमेंट को देखने के लिए, या आप सेल और परचेज दोनों को फोकस कर रहे हैं और जब आपकी सेल अचीव हो जाती है तो उसको डिलीवर करने के लिए आपको लोग चाहिए होते हैं, तो आपको चाहिए ऑपरेशन हेड। ये आपके साथ में आए हुए पार्टनर भी हो सकते हैं, को फाउंडर भी हो सकते हैं। आपको चाहिए मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव, आपको चाहिए सेल्स एग्जीक्यूटिव और आपको चाहिए ऑपरेशनल एग्जीक्यूटिव जो आपके पूरे बिजनेस में सारी चीज़ों को बैक एंड के रूप में संभाल सके।
तो बिजनेस को अगर वन सी आर पर मंथ की सेल पर लेकर जाना है तो आपको धीरे धीरे करके सिस्टम डेवलप करना होगा। इनमें से कौन सा मेथड इंप्लीमेंट होगा आपके लिए, वो इस बात पर निर्भर करता है कि आप किस लेवल से बिजनेस शुरू कर रहे हैं, कितनी इन्वेस्टमेंट से कर रहे हैं। मैंने पिछली क्लास में भी बताया था कि दो तरह के मेथड हैं, एक है लेबर इंटेंसिव मेथड और दूसरा है capital intensive method. Labour intensive method में ज़्यादा मेहनत करके व्यापार किया जाता है, पूंजी कम लगाई जाती है, जबकि कैपिटल इंटेंसिव मेथड में बड़ी पूंजी एक दा एक साथ बिजनेस में इन्वॉल्व की जाती है और कम मेहनत से ज़्यादा काम किया जाता है। मतलब पैसा भी पैसा कमाता है, मतलब उस पैसे से लोगों को हायर किया जाता है और वो लोग आपके लिए काम करते हैं और आपकी योग्यता और काबिलियत में इजाफा होता है। ध्यान रखिएगा, लीड जनरेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सारा का सारा व्यापार लीड पर टिका होता है और लीड का सही फॉलोअप ना हुआ तो आप कहीं ना कहीं सेल्स के वॉल्यूम को अचीव करने में चूक जाएंगे। इसीलिए ज़रूरत है सबसे पहले ये समझने की हमारे कस्टमर कौन है, उन कस्टमर्स की लीड हम कैसे जनरेट करेंगे, लीड जनरेट होने के बाद फॉलोअप कैसे करेंगे। ये तीनों टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं हमारे zero to one C R per month business की नेक्स्ट क्लास में। फिर मैं वही बात कहूँगा, यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो वो मुझे कमेंट बॉक्स में अभी लिखकर बताएं। और अब तक आपने पिछली दो वीडियो नहीं देखी है तो ये गारंटी कि इसका आपको ये बहुत सारी बातें समझ नहीं आई होगी। दोस्तों यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ एक करोड़ सेल पर मंथ का बिजनेस, और ये कोई आसान बात नहीं है। आसान केवल उनके लिए चीज़ों को सीखेंगे, समझेंगे और तुरंत इंप्लीमेंट करेंगे। अगर आपने केवल इसी वीडियो से शुरुआत की है तो रिक्वेस्ट है पहले दो वीडियो ज़रूर देखें, वरना ये वीडियो का 90% पार्ट आपको समझ में आने वाला ही नहीं है। नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे कस्टमर डिफाइन कैसे करें, लीड कैसे जनरेट करें, फॉलोअप कैसे करें और फॉलोअप करने के बाद सेल्स में कैसे कन्वर्ट करें, इस विषय पर हम बात करने वाले हैं। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो मिस ना हो। कहीं ऐसा ना हो कि आपका दोस्त, आपका रिलेटिव, आपका नोन पर्सन ये वीडियोस देखता हो और वो भी प्लान कर रहा हो one C R sales business per month. स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।